ओम नमः शिवाय मित्रों, मैं आप सबका दोस्त Ganesh Avhad आप सभी मित्रों का आपके अपने YouTube channel Omtek Ki Duniya में हृदय से हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक अवश्य देखिए और लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबाकर बेल आइकन को भी ऑन कीजिए ताकि हमारे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
योग का अर्थ है जोड़ना, यानी जीवात्मा का परमात्मा से मिल जाना, पूरी तरह से एक हो जाना ही योग है। योगाचार्य महर्षि पतंजलि ने संपूर्ण योग के रहस्य को अपने योग दर्शन में सूत्रों के रूप में प्रस्तुत किया है। उनके अनुसार चित्त को एक जगह स्थापित करना योग है। अष्टांग योग के अंतर्गत प्रथम पांच अंग यम, नियम, आसन, प्राणायाम तथा प्रत्याहार बहिरंग और शेष तीन अंग धारणा, ध्यान, समाधि, अंतरंग नाम से प्रसिद्ध हैं। अष्टांग योग के तीसरे आयाम को आसन कहा जाता है। महर्षि पतंजलि ने स्थिर तथा सुखपूर्वक बैठने की क्रिया को आसन कहा है। माना जाता है कि योग का जन्म भारतवर्ष में ही हुआ, मगर दुख की बात यह है कि आधुनिक कहे जाने वाले समय में अपनी दौड़ती भागती जिंदगी से लोगों ने योग को अपनी दिनचर्या से हटा लिया है, जिसका असर लोगों के स्वास्थ्य पर हो रहा है। मगर आज भारत में ही नहीं विश्व भर में योग का बोलबाला है और निसंदेह उसका श्रेय भारत के ही योग गुरुओं को जाता है जिन्होंने योग को फिर से पुनर्जीवित किया। स्वामी विवेकानंद ऐसे पहले आध्यात्मिक गुरु माने जाते हैं जो योग को पश्चिम में लेकर गए थे। अमेरिका में पतंजलि के अष्टांग योग पर दिए गए उनके व्याख्यानों का संकलन राजयोग नामक पुस्तक के नाम से प्रकाशित हुआ। इस पुस्तक को योग के मुख्य आधुनिक ग्रंथों में से एक माना जाता है। योग का हमारे जीवन में अभूतपूर्व योगदान है। आजकल हर कोई विभिन्न योगासनों को सीखना चाहता है। यह एक प्राचीन विद्या है जो अब लाखों लोगों के दैनिक जीवन का एक अनिवार्य हिस्सा बन गया है। कुछ लोग योग आसनों को सीखने के लिए औपचारिक योगा क्लास में भाग लेते हैं, जबकि कई घर में ही योगा सीख लेते हैं। योग अत्यंत लाभकारी है। यहाँ कुछ आसन और उनके लाभ दिए गए हैं। ये आसन संपूर्ण शरीर को स्वस्थ रखते हैं एवं तनाव, डिप्रेशन और चिंता से लड़ने में भी मदद करते हैं। आसन आपके शरीर, मन और आत्मा को ध्यान की अवस्था में लाने में भी मदद करते हैं। आसन की सिद्धि से नाड़ियों की शुद्धि, आरोग्य की वृद्धि एवं स्फूर्ति प्राप्त होती है। पतंजलि ने अपने रचित योग सूत्र में लिखा है, स्थिर सुखम आसनम। चित्त को स्थिर रखने वाले तथा सुख देने वाले बैठने के प्रकार को आसन कहते हैं। योग की आठ मंजिलों में तीसरी एवं महत्वपूर्ण मंजिल है, अर्थात तीसरी मंजिल को लिए पहली व दूसरी मंजिल को प्राप्त करना अनिवार्य है, नहीं तो आसन की सिद्धि पूर्ण रूप से नहीं हो सकेगी। आसन को करने व उसके मुद्राओं के आधार पर इसका वर्गीकरण किया गया है। सूक्ष्म आसन या व्यायाम अंग संचालन के बाद ही योग के आसनों को किया जाता है। योग प्रारंभ करने के पूर्व अंग संचालन करना आवश्यक है। इससे अंगों की जकड़न समाप्त होती है तथा आसनों के लिए शरीर तैयार होता है। आसनों को सीखना प्रारंभ करने से पूर्व कुछ आवश्यक सावधानियों पर ध्यान देना जरूरी है। आसन प्रभावकारी तथा लाभदायक तभी हो सकते हैं।
आइए मित्रों, हम आसन के प्रकार के बारे में जानकारी लेते हैं। एक, बैठकर किए जाने वाले आसन जैसे पद्मासन, वज्रासन, सिद्धासन, मत्स्यासन, वक्रासन, अर्ध मत्स्येंद्रासन, पूर्ण मत्स्येंद्रासन, गोमुखासन, पश्चिमोत्तनासन, जानुशिरासन, मंडूकासन, शशकासन आदि। खड़े होकर किए जाने वाले आसन जैसे ताड़ासन, वृक्षासन, अर्धचंद्रमासन, अर्धचक्रासन, दो भुज कटिचक्रासन, चक्रासन, पापश्चिमोत्तनासन, गरुड़ासन, चंद्र नमस्कार, चंद्रासन, ऊर्ध्व उत्थान आसन, पाद संतुलन आसन, मेरुदंड वक्का आसन, अष्टावक्र आसन, बैठक आसन, उत्थान बैठक आसन, अंजने आसन, त्रिकोणासन, नटराज आसन, एक पाद विराम आसन, एक पाद आकर्षण आसन, उत्कटासन, उत्तानासन, कटी उत्तानासन, जानु आसन, उत्थान जानु आसन, हस्तपादांगुष्ठासन, पादांगुष्ठासन, ऊर्ध्वताड़ासन, पादांगुष्ठानासास्पर्शासन, कल्याण आसन आदि। दो, पीठ के बल लेटकर किए जाने वाले आसन जैसे अर्धहलासन, हलासन, सर्वांगासन, पवन मुक्तासन, नौकासन, दीर्घ नौकासन, शवासन, पूर्ण सुप्त वज्रासन, सेतुबंध आसन, उत्तानपादासन, मर्कटासन, पाद चक्रासन आदि। तीन, पेट के बल लेटकर किए जाने वाले आसन जैसे मकरासन, धनुरासन, भुजंगासन, शलभासन, विपरीत नौकासन, खग आसन आदि। चार, अन्य आसन जैसे शीर्षासन, मयूरासन, सूर्य नमस्कार, वृश्चिकासन, चंद्र नमस्कार, योग निद्रा, माजारी आसन, अश्व संचालन आसन, भुजपीड़ासन, चक्रासन, व्याघ्रासन आदि। दोस्तों, अब हम योगासनों के गुण और लाभ के बारे में जानकारी लेते हैं। एक, योगासनों का सबसे बड़ा गुण यह है कि वे सहज साध्य और सर्वसुलभ हैं। योगासन ऐसी व्यायाम पद्धति है जिसमें न तो कुछ विशेष व्यय होता है और न इतनी साधन सामग्री की आवश्यकता होती है। दो, योगासन अमीर गरीब, बूढ़े जवान, सबल निर्बल सभी स्त्री पुरुष कर सकते हैं। तीन, आसनों में जहां मांसपेशियों को तानने, सिकुड़ने और ऐंठने वाली क्रियाएं करनी पड़ती हैं, वहीं दूसरी ओर साथ साथ तनाव खिंचाव दूर करने वाली क्रियाएं भी होती रहती हैं, जिससे शरीर की थकान मिट जाती है और आसनों से व्यय शक्ति वापस मिल जाती है। शरीर और मन को तरोताजा करने, उनकी खोई हुई शक्ति की पूर्ति कर देने और आध्यात्मिक लाभ की दृष्टि से भी योगासनों का अपना अलग महत्व है। चार, योगासनों से भीतरी ग्रंथियां अपना काम अच्छी तरह कर सकती हैं और युवावस्था बनाए रखने एवं वीर्य रक्षा में सहायक होती है। पांच, योगासनों द्वारा पेट की भली भांति सुचारू रूप से सफाई होती है और पाचन अंग पुष्ट होते हैं, पाचन संस्थान में गड़बड़ियां उत्पन्न नहीं होती। छह, योगासन मेरुदंड रीढ़ की हड्डी को लचीला बनाते हैं और व्यय हुई नाड़ी शक्ति की पूर्ति करते हैं।
सात, योगासन पेशियों को शक्ति प्रदान करते हैं, इससे मोटापा घटता है और दुर्बल पतला व्यक्ति तंदुरुस्त होता है। आठ, योगासन स्त्रियों की शरीर रचना के लिए विशेष अनुकूल हैं, वे उनमें सुंदरता, सम्यक विकास, सुघड़ता और गति, सौंदर्य आदि के गुण उत्पन्न करते हैं। नौ, योगासनों से बुद्धि की वृद्धि होती है और धारणा शक्ति को नई स्फूर्ति एवं ताजगी मिलती है। ऊपर उठने वाली प्रवृत्तियां जागृत होती हैं और आत्मा सुधार के प्रयत्न बढ़ जाते हैं। दस, योगासन स्त्रियों और पुरुषों को संयमी एवं आहार विहार में मध्यम मार्ग का अनुकरण करने वाला बनाते हैं। अतः मन और शरीर को स्थायी तथा संपूर्ण स्वास्थ्य मिलता है। ग्यारह, योगासन श्वास क्रिया का नियमन करते हैं, हृदय और फेफड़ों को बल देते हैं, रक्त को शुद्ध करते हैं और मन में स्थिरता पैदा कर संकल्प शक्ति को बढ़ाते हैं। बारह, योगासन शारीरिक स्वास्थ्य के लिए वरदान स्वरूप हैं क्योंकि इनमें शरीर के समस्त भागों पर प्रभाव पड़ता है और वह अपने कार्य सुचारू रूप से करते हैं। तेरह, आसन रोग विकारों को नष्ट करते हैं, रोगों से रक्षा करते हैं, शरीर को निरोग, स्वस्थ एवं बलिष्ठ बनाए रखते हैं। चौदह, आसनों से नेत्रों की ज्योति बढ़ती है। आसनों का निरंतर अभ्यास करने वाले को चश्मे की आवश्यकता समाप्त हो जाती है। पंद्रह, योगासन से शरीर के प्रत्येक अंग का व्यायाम होता है, जिससे शरीर पुष्ट, स्वस्थ एवं सुदृढ़ बनता है। आसन शरीर के पांच मुख्यांगों स्नायु तंत्र, रक्ताभिगमन तंत्र, श्वासोच्छ्वास तंत्र की क्रियाओं का व्यवस्थित रूप से संचालन करते हैं, जिससे शरीर पुनर्तः स्वस्थ बना रहता है और कोई रोग नहीं होने पाता। शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक और आत्मिक सभी क्षेत्रों के विकास में आसनों का अधिकार है। अन्य व्यायाम पद्धतियां केवल बाह्य शरीर को ही प्रभावित करने की क्षमता रखती हैं, जबकि योगासन मानव का चहुमुखी विकास करते हैं। दोस्तों, इस तरह से हमने योगासनों के बारे में विस्तार से जानकारी ली है। आशा करते हैं कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।